तो Praise Lord guys, welcome back my YouTube channel. तो गाइस आज मैं डालूँगी हरी मिर्च का अचार। तो हरी मिर्च के अचार को बनाने के लिए आप सबसे पहले क्या करिए, हरी मिर्च को बहुत अच्छे से धो दीजिए, धोकर साफ़ कर लीजिए और उनको पूरा तब तक सुखाइए जब तक उनके अंदर से बिल्कुल पानी ना निकल जाए। एक भी बूंद पानी के अंदर, मिर्च के अंदर सॉरी, नहीं होना चाहिए ऐसे। फिर आपकी अपनी मर्ज़ी है कि आप जैसा भी चाहें उनको कट कर लें। मिर्च का अचार और जो बहुत ही सिंपल है और बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और बहुत टेस्टी भी बनकर तैयार होता है। आप पराठे के साथ, आप रोटी के साथ, चावल के साथ खाइए। कई बार घर में सब्ज़ी भी नहीं होती तो आप अचार से आप पेट भर के खाना खा सकते हैं। तो मिर्च का अचार तो क्या है, अमूमन सभी घरों में पाया जाता है और ज़्यादातर मिर्च के अचार को पसंद किया जाता है। तो मैं आपको घर के अंदर बहुत बढ़िया सा टेस्टी सा मिर्च का अचार बनाना सिखाऊँगी।
तो आइए गाइस हम मिर्च के अचार के मसाले देख लेते हैं। तो गाइस मैंने इस मसा, मिर्च के अचार का मसाला जो है बिल्कुल पाउडर में बनाया है। इसे मैंने दरदरा नहीं रखा है, बिल्कुल बढ़िया तरीके से हमने इसको पाउडर में बना लिया। ये आपकी अपनी चॉइस है, आप मसाले को थोड़ा दरदरा भी रख सकते हैं। लास्ट टाइम मैंने जब गाजर मूली का अचार की वीडियो आपके साथ शेयर करी थी तो उसके अंदर मैंने मसाला थोड़ा दरदरा सा रखा था, लेकिन इसके अंदर मैंने हरी मिर्च के अचार में मसाले को बिल्कुल पाउडर में बना लिया है। तो जो मोटे मसाले थे उनको मैंने पीस लिया और जो पाउडर वाले मसाले थे उनके अंदर हमने मिक्स कर लिया। तो अब हम कढ़ाई के अंदर तेल को गर्म करेंगे। हल्की आंच पे हमने तेल को गर्म करना है। हमने आग बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं गर्म करना, हमने हल्का ही उसको गर्म करना है कि वो हल्का सा पक जाए बस। क्योंकि सरसों के तेल को तो हम अचार में देखते हैं कच्चा भी डाल देते हैं और वो टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे हमने ज़्यादा नहीं पकाना, हल्का सा ही उसको पकाना है। फिर हम इसके अंदर अच्छे से अपने सभी मसालों को मिक्स कर देंगे। यहाँ पर अपने मसालों को पहले से आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैं आधा किलो हरी मिर्च का अचार डाल रही हूँ, उसके हिसाब से मैंने मैंने मसाले लिए और मैंने अब ये मसाले इसके अंदर तेल के अंदर मिक्स कर दिए। बहुत बढ़िया सी खुशबू पूरे किचन के अंदर आने लगी अचार की। लग रहा है कि अचार बन रहा है, क्योंकि अचार खुद में इतना मतलब बढ़िया और खूबसूरत और इतना खुशबूदार होता है कि अचार जब डलता है तो पता चल जाता है कि हाँ अचार डाला गया है। तो गाइस मैंने सभी मिर्च इसके अंदर डालकर अच्छे से हल्के हाथ से अलटते पलटते के साथ, बहुत ही प्यार के साथ आप हरी मिर्च के अचार को बनाएं, क्योंकि प्यार से बनाई हुई कोई भी डिश क्यों ना हो, कोई भी सब्जी क्यों ना हो, कुछ भी किचन के अंदर आप बनाएंगे अच्छा ही बनकर तैयार होता है। लास्ट में मैंने चार से पाँच नींबू को पतले पतले स्लाइस में काट कर भी डाल दिया है।
और फिर आप करिए, इसमें क्या करिए गाइस, आप तीन से पाँच दिन के लिए धूप दिखाइए। और बाद में भी अगर आप तेल डालना चाहते हैं, चाहे आप कच्चा डालना चाहें, चाहे पका के डालना चाहें, वो आपकी अपनी चॉइस है, तो आप डाल सकते हैं। तो थोड़ी देर कढ़ाई गर्म है, इसके अंदर इसको ऐसे ही रहने दीजिए। थोड़ा सा तेल पकाकर हम कढ़ाई के अंदर अगर डालते हैं तो हमारा अचार जल्दी बनकर तैयार होता है, वो सॉफ्ट हो जाता है गर्म तेल और मसाले की वजह से। तो हमारी ये अचार जो है घर के अंदर सिंपल मसालों के साथ तैयार हो गया। आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी आप मुझे ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बताएं। अपना सपोर्ट मेरे साथ बनाए रखें। आपके सपोर्ट के लिए थैंक यू सो मच. जय माता की, गॉड ब्लेस।